Ladies and gentleman, this is your captain speaking. आज की फ्लाइट में आप सबका स्वागत है। हमारा क्रू आपका बहुत ख्याल रखेगा, लेकिन आपसे एक निवेदन है कि अपनी चोली टाइटली बांध लें ताकि दिल बाहर ना गिर जाए गिर जाए।
तो फाइनली दोस्तों, Kareena Kapoor, Tabu और कृति सैनन की अपकमिंग फिल्म the crew के टीजर के साथ आउट कर दिया गया है इस फिल्म की Release Date. तो दोस्तों, यदि आप भी हैं एक्साइटेड the crew के इस अपडेट को जानने के लिए तो वीडियो के एंड तक बने रहें और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
जी हाँ
दोस्तों, तब्बू, Kareena Kapoor खान और कृति सैनन की अपकमिंग फिल्म the crew 2024 की अपकमिंग फिल्मों में से एक है।
दोस्तों
दोस्तों, फिल्म की अनाउंसमेंट नवंबर 2022 में ही कर दी गई थी और प्रशंसक तब से इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। बता दें दोस्तों, इस फिल्म की अनाउंसमेंट के साथ ही शुरुआत में पता चल गया था कि इसकी Release Date 22 मार्च 2024 में रखी गई है, इसलिए इस फिल्म को पोस्टपोन कर दिया गया था।
थे। इस
लेकिन दोस्तों, आज के दिन फिल्म के मेकर्स ने the crew की नई Release Date की अनाउंसमेंट करते हुए एक टीजर भी जारी कर दिया है।
जी
जी हाँ, इस फिल्म के टीजर में न केवल नई Release Date शामिल है बल्कि फिल्म के बाकी कलाकारों की भी अपडेट दे दी गई है। बता दें दोस्तों, फिल्म में तब्बू, करीना और कृति केबिन क्रू में काम करने वाली महिलाओं का किरदार निभाएंगी, जिसकी झलक हमें इस टीजर में भी देखने को मिल चुकी है।
बता दोस्तों
दोस्तों, इस टीजर को देख साफ पता चलता है कि कैसे मेहनती महिलाएं अपने करियर को सर्वश्रेष्ठ बनाना चाहती हैं। हालांकि जीवन में एक ऐसा चौंकाने वाला मोड़ आता है जब ये घातक परिस्थितियों में उलझ जाते हैं, जिससे वे झूठ के जाल में और भी उलझते चले जाते हैं।
और
ऐसा ही कुछ हमें इस फिल्म में देखने को मिलेगा।
दोस्तों
दोस्तों, फिल्म में तब्बू, Kareena Kapoor और कृति सैनन तो हमें देखने को मिल ही चुके हैं, लेकिन इनके नाम अभी तक सामने नहीं आए हैं। पर इतना तो कंफर्म है कि ये तीनों एक्ट्रेस केबिन क्रू विभाग में काम करती हैं। दोस्तों, इस Release Date के टीजर में तीनों एक्ट्रेस ने फ्लाइट अटेंडेंट की वर्दी पहने हुए दिखाई दे रही हैं।
फ्लाइट
हालांकि उनके चेहरे अभी तक नहीं दिखाए गए हैं। दोस्तों, फिल्म the crew में इन तीनों के साथ Diljit Dosanjh और कॉमेडी किंग कहे जाने वाले Kapil Sharma भी लीड रोल में देखने को मिलेंगे। बता दें दोस्तों, the crew Kriti Sanon की 2024 में दूसरी फिल्म रिलीज होगी।
बता
जी हाँ, हम बात कर रहे हैं शाहिद कपूर और कृति सैनन की रोमांटिक कॉमेडी फिल्म तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया के बारे में, इसी महीने 9 फरवरी को सिनेमाघरों में रिलीज किया जाना है।
जी जिसे खैर
बात करें इस फिल्म के डायरेक्टर के बारे में तो दोस्तों, इस फिल्म को अपनी शानदार डायरेक्शन राजेश कृष्णन, निधि मेहरा और मेहुल सूरी ने दिया है।
राजेश वहीं
इसे प्रोड्यूस एकता कपूर और रिया कपूर ने किया है।
जी हाँ।
एकता कपूर और रिया कपूर ने एक और महिला प्रधान फिल्म के निर्माता के रूप में फिर से सहयोग किया है।
बता
बता दें दोस्तों, इससे पहले दोनों ने वीर दी वेडिंग और thank you for coming जैसी फिल्मों में साथ काम किया है।
वही
बात करें इस फिल्म की रिलीज के बारे में तो दोस्तों, ये फिल्म अगले महीने 29 मार्च को सिनेमा घरों में रिलीज कर दी जाएगी।
अगले।
तो दोस्तों, कैसा लगा आपको इस फिल्म का टीजर और आप कितने एक्साइटेड हैं इस फिल्म को लेकर, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।